हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग आप Pharmacy में। दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं डिस्कस करने pharmacy practice का previous year question paper। आज के पेपर को हम लोग जानेंगे और ध्यान से देखेंगे, समझेंगे कि हर एक यूनिट में कहाँ कहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन दो नंबर के बनते हैं, कैसे पाँच से सात नंबर के बनते हैं और कैसे आपके सेक्शन बी में दस नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। ये बात तो आप लोग को पता ही होगा, सेक्शन ए हमारा दो दो नंबर का रहता है, टोटल दस क्वेश्चन रहता है और सभी क्वेश्चन को करना रहता है, जो कि हमारा टोटल बीस नंबर का रहता है। और सेक्शन बी जो हमारा होता है वो दस दस नंबर का रहता है, केवल दो क्वेश्चन किया जाता है, ये भी हमारा बीस नंबर का रहता है। और सेक्शन सी हमारा सात सात नंबर का रहता है, जो कि पाँच क्वेश्चन करना रहता है, टोटल हमारा पैंतीस नंबर का होता है। और टोटल पेपर हमारा कितने नंबर का होता है, सेवेंटी फाइव नंबर का होता है। ठीक, तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को नहीं दबाए हैं तो दबा लेना, जिससे हमारी नए नए वीडियोस को नोटिफिकेशन सीधा आपके होम पेज पे ही मिल जाए। चलिए दोस्तों, सेक्शन ए का बात करते हैं। सेक्शन ए सबसे पहले हम लोग दो नंबर के क्वेश्चन की बात करते हैं। दो नंबर में सभी क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन आया हुआ है वो है suggest few responsibilities of hospital pharmacist. Hospital pharmacist की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है उसके बारे में डिस्कस करना है। अगला क्वेश्चन आया हुआ है suggest the major role of pharmacist in the medication adherence. Medication adherence क्या होता है, इनका मेजर रोल क्या होता है, इनके बारे में हम लोग बहुत ही आसान तरीके से लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है। लेक्चर नहीं देखे हैं तो देख लेना, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आया हुआ है वो है एडवर्स ड्रग रिएक्शन क्या होता है, इनका डिफिनीशन क्या होता है, वो यहाँ पे बात करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आया हुआ है वो है what are the various type of inventory control process क्या होता है, टाइप्स क्या होते हैं, इनके बारे में ये डिस्कस करना है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आया हुआ है वो है how will differentiate hospital into clinical and non clinical basis. Clinical और नॉन क्लिनिकल बेसिस पर हॉस्पिटल को डिफरेंशिएट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है medication chart review. Medication chart review क्या होता है, इनके बारे में डिस्कस करना है। अगला क्वेश्चन आया हुआ है वो क्या है, mention the some sources of drug information Indian context. ठीक, और अगला क्वेश्चन आया हुआ है देखिए define patient counselling. Patient counselling क्या होता है, इनका डिफिनीशन लिखना है। हॉस्पिटल फार्मूलेरी क्या होता है, लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है और देखिए ये भी आसान तरीके से क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन आया हुआ है what are legal requirement of maintaining drug सॉरी ड्रग स्टोर। अब देखिए हम लोगों ने अभी तक लेक्चर में केवल दो यूनिट कवर किया है। अगर दो यूनिट आप लोग बेसिक कॉन्सेप्ट कवर अच्छे से कर लेंगे हमारे लेक्चर के माध्यम से, तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आप लोग केवल दो यूनिट से ही लगभग में सॉल्व कर लेंगे। ठीक, तो बेसिक कॉन्सेप्ट आपका पहला यूनिट, दूसरा यूनिट, तीसरा यूनिट होता है। ठीक, तो पहला, दूसरा, तीसरा यूनिट आपको अच्छे से तैयार कर लेना चाहिए, उसी के बेसिस पे आप लोग आगे भी समझ में आएगा। तो ये दोस्तों हमारा हो गया सेक्शन ए का। चलिए अब हम लोग बात करने जा रहे हैं सेक्शन बी के क्वेश्चन के बारे में। सेक्शन बी में हमें दो क्वेश्चन करना रहता है, जो आप लोग को एकदम अच्छे से आता है वही क्वेश्चन आपको एग्जाम में सॉल्व करना चाहिए। ठीक, चलिए हम लोग बात करने जा रहे हैं सबसे पहले क्वेश्चन का, देखते हैं क्या आया हुआ है। Explain hospital pharmacy. Hospital pharmacy क्या होता है इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। ठीक, enumerate layout of staff requirement of hospital pharmacy. Layout का मतलब क्या होता है? लेआउट का मतलब होता है ये हमारा है हॉस्पिटल, यहाँ पर है काउंटर, यहाँ पर ड्रग स्टोर है, यहाँ पर हमारे डॉक्टर बैठे हैं, यहाँ पर पेशेंट जो भर्ती होते हैं वहाँ पर बेड वेड बने हुए हैं। ठीक, और यहाँ पर और भी वैसे फ्रीजर व्रीजर लगे हुए हैं, यहाँ से अंदर आया जाता है, यहाँ से बाहर निकला जाता है। ये पूरा हमारा प्रोसेस होता है लेआउट। ठीक, एक नक्शा होता है, उसी के बारे में चार्ट बना करके यहाँ पे डिस्कस करना है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए आया हुआ है, what are the various way detecting ADR. ADR का मतलब क्या होता है? Adverse drug reaction. Suggest some way control them. और तीसरा क्वेश्चन आया हुआ है, enumerate the various step involve in the patient counselling, justify of role pharmacist as a patient counsellor. ठीक, तो ये तीन क्वेश्चन आया हुआ है, जिसमें से दो क्वेश्चन आपको एकदम अच्छे से जो आता हो वही दो क्वेश्चन आप लोग को करना चाहिए एग्जाम में। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करने जा रहे हैं, अगले सेक्शन की बात करने जा रहे हैं, सेक्शन सी में। सेक्शन सी देखिए पांच क्वेश्चन आप लोग को करना है जो कि सात सात नंबर का है। ठीक, ये नंबरिंग आप लोग को जरूर देख लेना चाहिए, कितना करना है, कितना करना है और कितने कितने नंबर के हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आया हुआ है, discuss the various type of classification of hospital. यहाँ पर भी हॉस्पिटल का कितने टाइप का होता है, कितने क्लासिफिकेशन होते हैं, इनके बारे में देखिए पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन आया हुआ है, classify the various type of adverse drug reaction, write short note on genetically determined toxicity. ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए आया हुआ है, explain the various type of drug distribution system in the highlighting process of special reference ambulatory patient. और चौथा क्वेश्चन आया हुआ, suggest the various factor of consider therapeutic drug monitoring. Therapeutic drug monitoring क्या होता है, हम लोगों ने लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आया हुआ है, ये हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया। अगला आया हुआ explain the organisation function pharmacy therapeutic committee क्या होता है, narrate principle followed the purchase order procedure stocking economic order, इसको शॉर्ट वर्ड में ई ओ क्यू बोला जाता है, क्वालिटी क्वांटिटी, ठीक। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आया और write short note and drug therapy monitoring. Drug therapy monitoring क्या होता है, लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। तो ये आप लोग को दिखा दिया हूँ पेपर, जिससे आप लोग को ये अनुमान लग जाए कि हर एक यूनिट में कहाँ कहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनते हैं, यहीं से आपको एक अनुमान लग जाता है, इसीलिए पेपर को दिखाया जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो बस वीडियो को एक लाइक और एक कमेंट जरूर कर देना कि वीडियो आप लोग को कैसा लगा। लेक्चर आपको कमेंट बॉक्स में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से ले लेना, नहीं तो प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां पे सभी आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएंगे आसान तरीके से। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.